Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो यहाँ पे मैंने अदानी ग्रुप का आज भी एक वीडियो रखा है। अ, लोग कंफ्यूज हो रहे थे कि सर पावर ऊपर है, माफ़ कीजिएगा पावर नीचे है, अदानी विल्मर ऊपर है, तो ये क्या हो रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो उसका मैंने लॉजिक बताया है, फोकस कीजिएगा, आपके काम आ सकते हैं। और क्या करना चाहिए, कब एवरेज करना चाहिए, डिटेल बताई है, ठीक है। स्टिल पार्ट टू में कवर करेंगे। अब देखो हम लोग ये जो हमारे डेली वीडियोस है आज के, ठीक है, वो थोड़े छोटे रखेंगे। डेफिनेटली मेरे गले में थोड़ी प्रॉब्लम है तो मैं ज़्यादा बोल नहीं पाऊंगा, लेकिन शॉर्ट में रखने की कोशिश करेंगे। देखो मार्केट में लोग कंफ्यूज होते हैं ना, तो वीडियोस बनाने पड़ते हैं, ठीक है। कल भी थोड़ी हेल्थ इश्यूज थे, गले में प्रॉब्लम थी, स्टील एसएमई स्टॉक्स का वीडियो बनाया था, आज अपर सर्किट। अब मुझे लगा भाई एसएमई स्टॉक का वीडियो ना बनाऊंगा तो लोग को प्रॉफिट नहीं मिलेगा। अब प्रॉफिट मिला भी है। ये स्टॉक मैंने आपको यहाँ पे शेयर भी किया था टेलीग्राम में एक दिन पहले, ठीक है। अदानी ग्रुप के अंदर यहाँ पे ये वीडियो बनाया था कि भाई अदानी ट्रैक पे आ सकता है, ये दिलासा देना जरूरी था। इसकी वजह से आप देखोगे transmission recover, Adani Wilmar recover, ठीक है। तो बनाने पड़ते हैं, हेल्थ इश्यूज हो ना हो, लेकिन ट्राई पूरी करता हूं मैं। ओके, अब देखो शॉर्ट एंड सिंपल बोलना चाहूंगा। यस्टरडे मैंने आपको बोला था कि आज पॉज मार्केट रहेगा, ठीक है। आज पॉज मार्केट ही रहता हुआ दिखाई दिया। पूरा कंफ्यूजिंग मार्केट था। BANK NIFTY ने डे लो भी बनाया, डे हाई के पास भी जाता हुआ दिखाई दिया, पूरा कंफ्यूजिंग था, ठीक है। हमारे स्टॉप लॉस भी वापस हिट करता हुआ दिखाई दिया। ये क्लियर था, पता ही था कि ये होगा, ठीक है। क्यों था? क्योंकि rate hike कल होने वाले हैं, ठीक है। एज पर I know किसी ने भी यहाँ पे यस्टरडे मेंशन किया था कि सर rate hike कल होंगे, एट ऑफ फरवरी को होंगे, ठीक है। और कितने हो सकते हैं? तो कि 25 बेसिस पॉइंट की rate hike होते हुए आपको दिखाई दे सकते हैं। ओके, अब माना यह जा रहा है कि rate hike ये लास्ट हो सकते हैं, इसके बाद rate hike होते हुए शायद नहीं दिखाई देंगे इंडियन मार्केट में, ठीक है। लेकिन आप मोटा मोटा ये समझो कि अगर इंडियन मार्केट में rate hike नहीं होंगे तो बैंकिंग स्टॉक्स गिर सकते हैं और मिड कैप स्टॉक्स ऊपर जा सकते हैं। उसका मैं लॉजिक 500 बार बता चुका हूं, मुझे रिपीट बताने की जरूरत नहीं है। आप सभी को पता है कि मैंने आपको पहले भी लॉजिक बताया है, ठीक है। अगर नहीं पता है भाई तो यहां पे एक बार हमारा एच डी एफ सी स्टॉक का जो रिजल्ट आया था उसमें सर्च कर लेना, ठीक है। एच डी एफ सी और कितना ऊपर जा सकते हैं, यहाँ पे शॉर्टिंग कर लेना, ठीक है। तो लेटेस्ट मैंने आपको बताया था, उसके बाद यहाँ पे अदानी ग्रुप, माफ कीजिएगा अदानी पता नहीं क्यों आ रहा है, तो बैंक्स रिकवर होते हुए दिखाई दिया, मैंने डिटेल में आपको समझाया था, ठीक है ना। मोटा मोटा ये समझो कि rate hikes की वजह से जो अभी rate hikes नहीं होंगे या डिक्रीज होंगे, अब पता नहीं करंट ईयर में होगा या नेक्स्ट ईयर में डिक्रीज होगा। रेट, रेट जो है रेपो रेट वो डिक्रीज जब भी होंगे तब से मिड कैप की पॉजिटिविटी आना स्टार्ट हो जाएगी। तो आपके पास मान लो कोई मिड कैप्स थर्टी फोर्टी परसेंट लॉसेस में है, भाई आप ये समझो कि आपके पॉजिटिव दिन आना स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। आधी रात के तीन बज चुके हैं, सुबह होने में सिर्फ थोड़ा ही वक्त बाकी है, आप ये समझो। अगर आपने इतना टाइम निकाल लिया है मिड कैप्स के अंदर, क्रैश के अंदर, तो भाई आप रिकवरी हो जाएगी।
क्लियर सर कल ट्रेड कैसे करें, rate hike की वजह से क्या हो सकता है? देखो शॉर्ट टर्म में मैं, मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि बैंक कल ही गिरेंगे, ठीक है, मैं बात कर रहा हूं पोजिशनली की। जैसे बैंक ऊपर गए थे नीचे के लेवल से, ठीक है, वैसे ही पोजिशनल गिरेंगे, ना कि इंट्राडे के। इंट्राडे गिरेंगे तो अलग बात है, लेकिन जिस तरह से मोमेंटम है इंट्राडे में नहीं गिरेंगे, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, सत्रह आठ सौ ये जो आज का हाई इंपॉर्टेंट है। rate hike के बाद अगर ये लेवल क्रॉस कर जाता है तो अठारह हजार की ये टेस्ट करने की पॉसिबल है। तो हम लोग rate hike के पहले कुछ नहीं करेंगे, rate hike के बाद मोमेंटम आएगी तो हम लोग लेवल वेट करेंगे, जब ये लेवल टूटेगा सत्रह आठ सौ दस, हम लोग इस सेफ्टी के लिए सत्रह आठ सौ बीस पकड़ेंगे। जैसे ब्रेक होगा आपको सत्रह सात सौ नब्बे का स्टॉप लॉस, सत्रह आठ सौ चालीस का टारगेट, आठ सौ चालीस, आठ सौ पचास, इवन आठ सौ साठ का भी टारगेट रख सकते हैं, ठीक है। अगर फॉल किया सर तो क्या, देखो rate hike ऑलरेडी एक्सपेक्टेड है, ये सिर्फ टाइम पास करा है मार्केट, ठीक है। तो आप ये समझो कि नीचे के लेवल पे सपोर्ट तो है ऑलरेडी, जितनी नेगेटिव न्यूज थी वो तो फैक्टर इन हो चुकी है, अदानी, rate hikes, फलाना ढिमकाना, तो ज्यादा नीचे जाने के चांसेस तो अभी तो नहीं दिखाई दे रहे सिवाय एफ आई के, ये जो एफ आई है, ठीक है। तो मार्केट मेरी सबसे पॉजिटिव ही जाना चाहिए कल, नेगेटिव नहीं जाना चाहिए, स्टिल हम लोग देखेंगे, लेकिन मेरी सबसे पॉजिटिव कल जा सकता है। BANK NIFTY की बात करें जाए तो आज का हाई इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये रेजिस्टेंस है, डब्ल्यू पैटर्न बना रहे, कप एंड हैंडल पैटर्न बना रहे, चांसेस है अगर ये ब्रेक किया तो बड़ी मोमेंटम आ सकती है। 41,700 ब्रेक करते ही 42,000 जा सकता है। इसको फोकस कीजिएगा, वॉच लिस्ट पे रखिएगा, बंदा मोमेंटम कर सकता है। लेकिन rate hike के पहले कुछ नहीं करना है, rate hike के बाद करना है। सर फॉल किए तो क्या हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं टॉप से? अगर मान लो rate hike हुए, टॉप पे BANK NIFTY है, क्रैश हुआ, पांच मिनट में बड़ी रेड कैंडल आई, बड़ी कितनी, देखो ये है डेली चार्ट, मान लो यहां पे पांच मिनट की कैंडल है और पांच मिनट की कैंडल इतनी बड़ी दिखाई देती है, कर लो शॉर्ट कर लो, सिंपल एज that, short कर लो, ठीक है। लेकिन कब पांच मिनट की यहां पे होनी चाहिए टाइम फ्रेम, इतनी बड़ी रेड कैंडल होनी चाहिए कम से कम सौ डेढ़ सौ पॉइंट की अप्रोक्सीमेटली, तो कर लेना, ठीक है। लेकिन टारगेट कितने होने चाहिए, मैक्सिमम सौ पॉइंट, अस्सी से सौ पॉइंट के मैक्सिमम टारगेट, क्योंकि उसके बाद सपोर्ट आ जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं डेली चार्ट में, ये चार्ट पैटर्न आप डेली में देखो या पांच मिनट में देखो, सिमिलर ही आपको दिखेगी, ठीक है। तो मोटा मोटा आप ये समझो कि अगर ऊपर के लेवल से फॉल आए तो, बाकी नीचे के लेवल पर मुझे सपोर्ट दिखाई दे रहा है फोर्टी वन हंड्रेड का, फोर्टी वन थाउजेंड का, एंड यहाँ पे सत्रह पांच सौ का सपोर्ट है। लॉजिक क्लियर? तो मोटा मोटा मेरा डायरेक्शन कल के लिए पॉजिटिव है बहुत। चलिए फटाफट बात करते हैं इंट्राडे स्टॉक्स। देखो सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक है NAM INDIA। अब समझो बात को, NAM INDIA ओवरसोल्ड है। अब हम लोगों ने एस टी बी टी में सोच रहा था, लेकिन कल मान लो ये गैप अप ओपन होकर रिवर्स हो गया तो, तो कल कोई भी डायरेक्शन बड़ी मोमेंटम आ सकती है, फॉल भी अपसाइड भी। हम लोग क्या करेंगे, लेवल का वेट करेंगे कि क्या होता है, कितना ओपन होता है। अगर आज का लेवल टूटा तो ये दो सौ सोलह तक जा सकता है, अगर नहीं टूटा ऊपर गैप अप ओपन हो गया तो ये पूरा रिवर्स होकर ऊपर चला जाएगा दो तीन पर, अ, एक दो परसेंट।
ठीक है, NAM इंडिया को फोकस करना, शॉर्ट ही करेंगे लेकिन लेवल टूटने के बाद। बात समझ में आ रही है, इसको फोकस करना NAM इंडिया को। सेकेंड स्टॉक है नवीन। देखो R S A sixty, M S D cross over, range break करता हुआ दिखाई दिया, 4200 को क्रॉस, चांसेस है ऊपर जा सकते हैं। तो तैंतालीस सौ दस, फोर थ्री वन जीरो को क्रॉस करते ही फोर फोर जीरो जीरो तक जा सकता है। इसको फोकस कीजिएगा, लेकिन लेवल टूटने का वेट करिएगा। आज का हाई इंपॉर्टेंट है, अगर ये टूटा तो हम लोग खरीदारी करेंगे, लेकिन स्टॉप लॉस के साथ इंट्राडे में एमआईएस में, नॉट फ्यूचर इन ऑप्शन। तीसरा स्टॉक है एस्कोट। अब देखो ये पैटर्न बहुत खराब है, ऐसा लग रहा है कि ये फॉल करने के लिए रेडी है। 2000 के नीचे हम लोग शॉर्ट करेंगे, लेवल देखना 2000, इसके नीचे जाता है one double nine eight, one double nine seven, ये स्लो जाते हैं, अगर जाते हैं तो स्लो जाते हैं, बाद में फाड़ते हैं नीचे। ठीक है, अगर ये ब्रेक हुआ तो हम लोग शॉर्ट करेंगे, फोकस कीजिएगा, ब्रेकडाउन है तो फिर एक से डेढ़ परसेंट की प्रॉफिट मिल सकते हैं। एक परसेंट का स्टॉप लॉस, एक परसेंट के टारगेट। आखिरी स्टॉक न्यू इंडिया इंश्योरेंस। देखो ये inter I know F N active stocks नहीं है, अ, अगर एम आई एस पॉसिबल होता है इंटरडे में शॉर्ट साइड पे शॉर्ट सेलिंग, तो हम लोग शॉर्ट करेंगे। 106 के नीचे जाते ही स्टॉक को शॉर्ट कीजिएगा, 104 तक के टारगेट स्टॉक में दिखाई दे सकते हैं। तो स्टॉक में फोकस कीजिएगा, एक से डेढ़ परसेंट के लिए ट्रेड, लेकिन लेवल टूटने के बाद ही ट्रेड करेंगे। ठीक है, तो होप आज का वीडियो समझ में होगा, पसंद होगा। इजी वीडियो था, शॉर्ट एंड सिंपल था। बाकी क्वेरी है कमेंट पूछते रहेगा। ठीक है, एंड टेलीग्राम में नहीं है, जाके जुड़ेगा। यहाँ पे मैंने आपको, अ, अदानी एंटरप्राइज दिया था, फाड़ू रिटर्न अदानी विलमार दिया था, वो भी अच्छी मोमेंटम है आज। कॉन्ग्रेचुलेशंस, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।